जाहिंद आज किस वीडियो में हम चर्चा करने वाले मस्तूरीन सीरफ के वारे में इसको कब कैसे और को इस्तमाल करना चाहिए इसको इस्तमाल करने के बाद इसका क्या बेनिफिट होता इसका क्या डोज होता और इसका क्या साटिफिट होता और सबसे बरी बात ही है कि इस सीर सबसे पएम मस्तूरिन कर लाएं कुछ भारे में सबसे पहले हम जाने लेते मास्तूरिन सीरख के बारे में कुछ ऑइसिक डिटेल यह घंशकरने के स्टोरियुक्तिन का दोया लेके के कुछ अंद्रोनी समस्या हों हम सबसे पहले कुछ बैसिक डिटेल आप लोग को पता दे ज़िए हम तर्द मस्तूरीन सिरफ एक नेचराली दवा है और महिलाओं के मासिक धर्म संबंदी के लिए बहतरीन रूप से सक्ति साली है जैसे की मासिक धर्म साबित होता है लिकोरिया इस्त्री रोग संबंदी समस्या और गर्ववस्ता की उलजन को खतम करने के लिए या एक बैतरीन दवा है गर्ववस्ता मतलब कि महिना में गरवरी के खारण कोई भी महिला जो गर्ववस्ता रूप में नहीं आ सकती है उसके लिए सबसे बैतरीन दवा है या मस्तूरिन सीरप अब हम जान लेते हैं इस समस्या के बारे में कि वो कैसे कैसे समस्या होती महिलाओ को और उस समस्या में इस सीरप को कब कैसे और क्यों इस्तेमाल करना चाहिए सबसे पहले आप लोग जान ले कि यह मस्तूरीन सीरप मासिक धर्म की विशिष्टतां रोगारता उडली कोरिया, ट्राइटीस जैसी समस्याओं के लिए बहतरीन दावा है यह मस्तूरीन सीरप और मैं आप लोग को साथी साथ बता दूं महलाओं के महलाओं में यूट्रस, गर्भास की सूजन, जुर्यों के लिए काफी लाबदायक होता यह मस्तूरीन सीरप यह मस्तूरीन सीरप मासिक चक्र की अउधी के बीच हर एक समस्या से आपको दूर करने के लिए सबसे अच्छी आम जरी भुटी वाली दवा यह मस्तूरीन सीरप मस्तूरीन शिरब नियमित पोंडर मांस्पेशियों के टोन करता है तता यह समानने रूप से मासिक धर्म चक्र और मासिक धर्म को नियंत्रित करता है और साथी साथ यह मस्तूरीन शिरब अन्यम महला समंदी रोगों को ठीक करने में सहायक होता है पिरियर्ट्स यानि के महिनवारी के दवरान होने वाले दर्द जैसे मस्तिस्क का दर्द हो तो यह दवा ऐसे में मस्तिस्क का दर्द तो यह ऐसे में और शरीर की ठकान और पीठ में दर्द आधी कही समस्याओ को ठेक करने में फायदे मन्द होता है मस्तूरिन शिर्ब महिलाओं के पीठ में दर्द, तकावट, महसूस होती है मस्तलिन पर ép के विकार मुझत है रहे हैं मशतूरिं को सभरत पदता है महिलालो के लिए पोलिस कीश्टिक विकार के लिए मस्तूरिं हम दर्थ दवा उप योगी होते हैं और मैं आप लोग को साथी साथी है पता दू कि इस शिरफ को वज़से महला इस्तेमाल नहीं करें जो महला गर्भवती हो जो महला अगर गर्भवती है या डिलेबरी से है वो महला इस मस्तूरीन शिरफ को बिल्कुल ही इस्तेमाल नहीं करें या मस्तूरीन शिरफ सिर्फ नन या फिर दर्फोन्ध हो गया हो गया है फिर घंजिय नातार। महिनवारी के दर्ड करता हो और दिया मस्टूर करता हो या फिर जलन होता हो या फिर थकावट महसुष होता या फिर PASsh partner मास्तूरी सिरब को liquid हैं और यह हम दर्फ कमपनी का मस्तूरी सिरफ की है है आप लोगों सुलेज़ान के सुलेकिन थे निय। दो इसलिए आप लोग असानी तरह से इस मस्तूरीन शिरफ को उप्योग मिला सकते हैं अब बात है इसका डोज को उपर इसका डोज कैसे कैसे होगा तो सबसे पहले आप लोग ध्याद देंगे कि इस मस्तूरीन शिरब को 15 साल से अधिक उम्रवाले महिला में इस्तेमाल किया जा तो बहतरीन होगा जो साधी सुधा महिला वही मस्तूरीन शिरब को इस्तेमाल करते हैं तो बहतर होता है अगर 15 साल सधीक उम्रवाले बेक्तिम इस मस्तूरीन शिरफ को इस्तेमाल करते हैं तो 10-15 ml दावा 10-15 ml पानी सुबा और साम डेली यूज़ करना चाहिए अगर आप लोग कोई भी डाट लगे तो कमेंट बक्स में कमेंट करके एक बार जरूर बता हैं थांक्यू सो मच हमारे इस वीओ को देखने के लिए